मेरे इस चैनल को देखने वालों को, सुनने वालों को, सभी श्रोताओं और दर्शकों को मेरा सादर सप्रेम नमस्कार। भारत के वो महान क्रांतिकारी सपूत जिन्होंने भारत की स्वतंत्रता के लिए अपने आप को आहूत कर दिया। अभी वीर मंगल पांडे से सुभाष चंद्र बोस तक का इतिहास मैं आपके सामने रख रहा हूं और उन लोगों को विशेष करके आपके सामने रख रहा हूं जिनको कोई नहीं जानता, इतिहास में कहीं स्थान नहीं मिला, जीवन के आखिरी श्वास तक संघर्ष करते रहे, लड़ते रहे, जूझते रहे, जेल के अंदर, फांसी के ऊपर, अंडरग्राउंड लाइफ में, देश में, विदेश में, सब जगह अपना जीवन लगा गए। जवानी में चले गए, बुढ़ापे में भी आखिर तक लड़ते रहे देश की स्वतंत्रता के लिए, लेकिन उनको स्थान कहीं नहीं मिला इतिहास के अंदर। आजादी के बाद इन काले अंग्रेजों ने जिनको आजादी स्पॉन्सर्ड लीडर को जिनको सौंपी गई थी, जिनके हाथ में दी गई थी, उनको देशभक्ति से उस समय भी कुछ नहीं लेना था। हाँ, मैं ये दावे से कह रहा हूं, अंग्रेज की बनाई हुई पार्टी ने उनका उद्देश्य जो था उसकी पूर्ति होती रही। नेहरू तो स्पॉन्सर्ड था ही था, मोतीलाल तो स्पॉन्सर्ड था ही था, गांधी उनको सूट करता था। गांधी के जन आंदोलन से उस सेफ्टी वॉल्व से निकला हुआ धुआं, प्रेशर अंग्रेजों तक पहुंचता रहता था। अठारह सौ सत्तावन ना हो जाए, बड़ा विस्फोट ना हो जाए, जिसको वो विद्रोह बोलते थे, हमारी वो बहुत बड़ी क्रांति थी, वो ना हो जाए, इसलिए कांग्रेस तब तो जो किया उन्होंने, जो किया खिलाफत आंदोलन में और पचासों जगहों के ऊपर, और तो और जम्मू कश्मीर के मामले में जो नेहरू ने पाप किया हुआ है, ऐसे बीसों ब्लंडर, बीसों अंग्रेजों के उद्देश्य और लक्ष्यों को प्राप्ति के लिए जो ये सहयोगी बने, सहायक बने, आज मैं उनकी चर्चा नहीं कर रहा। परंतु एक पाप इन्होंने और कर दिया। पहले एजुकेशन मिनिस्टर, पहले एजुकेशन मिनिस्टर जिसने स्कूल कॉलेज की शक्ल नहीं देखी, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, केवल मदरसे में पढ़ा हुआ था, वो इस देश का पहला एजुकेशन मिनिस्टर था। और फॉरेन मिनिस्टर जिसको बनाया गया, बाद में कृष्ण मेनन उन्नीस सौ बासठ के अंदर चीन के साथ जो हमारा हुआ, जो कुछ भी हुआ, जो कुछ भी हमें वो दुर्भाग्यशाली समय देखना पड़ा, ये कम्युनिस्ट था और ये चीन के साथ मिला हुआ था कृष्ण मेनन। पूरा इतिहास इन गद्दारों से भरा पड़ा है। पर मेरी कोशिश ये क्या है, मैं उन अज्ञात अनगिनत नायक नायिकाओं को, मौन तपस्वियों को जिनको इतिहास में स्थान नहीं मिला, वो आपके सामने लाता रहूँ। और बीच बीच में गद्दारों के जो कारनामे हैं, स्वामी विवेकानंद ने कहा कि हमारा देश विदेशी सैनिकों से, फौजों से लड़के हार के नहीं गुलाम हुआ, मुकाबला हुआ, प्रतिकार हुआ, संघर्ष हुआ। लेकिन अगर हम गुलाम हुए कहीं तो हम अपने गद्दारों के कारण। हमारे राजा रजवाड़े इतने स्वार्थी हो गए थे कि वो पड़ोस के राजा पर आक्रमण करने के लिए विदेशी को आमंत्रित कर रहे थे। उसको ये नहीं पता था कि उसके बाद मेरी ही बारी आएगी। ये बहुत कुछ चला, सीखेंगे इतिहास के साथ से कुछ के नहीं, हमको इतिहास से सीखना है। और आज इन गद्दार जो हैं देश के अंदर, किसान आंदोलन में भी दिख जाएँगे, जेएनयू में भी दिख जाएँगे, कई दो चार पांच सात और यूनिवर्सिटीज हैं वहाँ दिख जाएँगे, नक्सलाइट के रूप में दिख जाएँगे, अर्बन नक्सलाइट के रूप में दिख जाएँगे, जिहादी के रूप में दिख जाएँगे। इस देश को तोड़ने के लिए विदेशी ताकतें तो जो कर रही हैं सो कर ही रही हैं, पर उन षड्यंत्रों का शिकार को शिकार होकर या उनको सूट करने वाली स्टेटमेंट्स देकर ये पिटे हुए हमारे राजनीतिक नेता, पॉलिटिकल पार्टीज के नेता, जिनको कुछ लेना देना नहीं है देश के साथ, केवल सत्ता क्यों चली गई ये टेंशन है, सत्ता कैसे आए ये इनके प्राक्रेन, ये इच्छा है, ये लालच है, ये स्वार्थ है। अरे डेमोक्रेसी है, लड़ो ना, आओ ना लोगों के सामने मैनिफेस्टो लेके आओ ना, अपने जीवन को ठीक करो ना, अपने व्यवहार को, कारनामों को, क्रिया को, उसको ठीक करो ना, ठीक हो जाएगा, लोग फिर से एक्सेप्ट कर लेंगे। लेकिन आज तुम कुछ भी बोलोगे, कुछ भी बोलोगे चीन के पक्ष में और पाकिस्तान के पक्ष में और देश को तोड़ने वाली ताकतों के साथ खड़े हो जाओगे। ऐसे पाप करने वाले गद्दार आज भी शाम को रात के नौ बजे चैनल के अंदर आपको दिख जाएँगे, अच्छी तरह दिख जाएँगे। पहचानिए जरा उनको, उनको पहचानिए। चलिए, ये जो मैंने प्रयास आरंभ किया है संबोधन के द्वारा, कुछ खोज कर पा रहा हूं, कुछ लोगों को आपके सामने रख पा रहा हूं, उन मौन तपस्वियों को जिनको इतिहास में कहीं स्थान नहीं मिला। मेरी कोशिश है कि मैं ऐसे अनगिनत, अरे अठारह सत्तावन उन्नीस सौ सैंतालीस वीर मंगल पांडे से सुभाष चंद्र बोस तक के नब्बे सालों के इतिहास में ही मैं लगभग सौ से ऊपर अज्ञात उन महान क्रांतिकारी वीर सपूतों को आपके सामने रखने जा रहा हूं।
<clears throat> कभी संबोधन के द्वारा, कभी गीत के द्वारा, कभी कविता के द्वारा, कभी डिस्कशन के द्वारा, कभी वर्तमान ज्वलंत विषयों को लेकर के भी मैं, मेरी कोशिश रहती है कि वो गद्दार जिनके कारण हम लंबे समय तक गुलाम हुए, इन गद्दारों को भी मैं समय समय पर एक्सपोज करता रहूं। लेकिन आइए आज हम उन मौन तपस्वियों को, उन क्रांतिकारियों को, उन शहीदों को, उन भारत माँ के सपूतों को जिन्होंने भारत माँ की स्वतंत्रता की बेड़ियां काटने के लिए सर्वस्व अर्पित कर दिया, आइए आज एक गीत के माध्यम से हम एक गीत के माध्यम से उनको स्मरण करेंगे। बीच बीच में <clears throat> हम एक गीत के और कविता के माध्यम से उनको स्मरण करते ही हैं। <clears throat> जननी ज्ञान दे। वो महान क्रांतिकारी जननी भारत माँ के लिए ज्ञान भी मांगते थे, कर्म की स्फूर्ति भी मांगते थे, उसकी स्तुति भी करते थे और उसके लिए कुर्बान होने के लिए हमेशा ललायत और उत्सुक रहते थे। जननी ज्ञान दे, आत्मभान दे, तेरी नित रहे तान, वही गान दे। जननी ज्ञान दे। तन में बल मन निश्चल, सगुन सकल यतन सफल। तन में बल मन निश्चल, सगुन सकल यतन सफल। अटल सुदृढ़ निश्चय दे, पुण्य प्राण दे, जननी ज्ञान दे, आत्मभान दे, तेरी नित रहे तान। वही गान दे, जननी ज्ञान दे। स्वाभिमान हम न तजें, तदपि निर्भिमान रहे। स्वाभिमान हम न तजें, तदपि निर्भिमान रहे। त्याग तप सहशुनता, बलिदान ज्ञान दे, जननी ज्ञान दे, आत्मभान दे, तेरी नित रहे तान, वही ज्ञान दे, जननी ज्ञान दे। भाव दीजिए गंभीर, बने सकल धीर वीर। भाव दीजिए गंभीर, बने सकल धीर वीर। तेरी अनुरक्ति भक्ति, विमल ध्यान दे, जननी ज्ञान दे, आत्मभान दे, तेरी नित रहे तान, वही गान दे, जननी ज्ञान दे।
चरणों में शीश धरे, मन में नित ध्यान धरे। चरणों में शीश धरे, मन में नित ध्यान करें। तेरे हित जिए मरे, विजय दान दे। जननी ज्ञान दे, आत्मभान दे। तेरी नित रहे तान, वही गान दे। जननी ज्ञान दे, आत्मभान दे। तेरी नित रहे तान, वही गान दे। जननी ज्ञान दे। इस गीत के माध्यम से हमने उन मौन तपस्वियों को स्मरण किया, याद किया और उनका स्मरण आज की पीढ़ी को रहे, हमेशा रहे, ये एक मेरा प्रयास। और जो लोग आज़ादी का श्रेय लेते हैं, सुना जाता है जिन दो लोगों को आज़ादी लेके दी, नहीं भाई, उनको उन्होंने तो अंग्रेजों की एक लाठी भी नहीं खाई उन दो लोगों ने, और उनकी जेलें भी वीआईपी थी। समझना पड़ेगा। मैंने कई बार आपको बोला है, फिर इस विषय को लूंगा कभी। एक उदाहरण बता दो पूरे पौने दो सौ वर्षों के अंग्रेजों के स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में एक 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 भी कांग्रेसी लीडर जो अंग्रेज की लाठी से मरा हो। लाला लाजपत राय एक अपवाद है और वो उस समय कांग्रेस के सदस्य नहीं थे। कांग्रेस के आह्वान पर आम आदमी साइमन कमीशन के लिए आया था प्रोटेस्ट करने।
एक भी और उदाहरण नहीं, एक भी ऐसा कांग्रेसी लीडर जो इस पूरे संघर्ष के काल में, स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेज की गोली से मरा हो, एक नाम ढूंढ के बता देना मुझे। पूरे संघर्ष काल में, पूरे उस काल में एक भी कांग्रेसी लीडर जिसको काला पानी की सजा हुई हो, काला पानी की सजा हुई हो, एक भी नहीं। और एक भी कांग्रेसी लीडर जो जेल में मरा हो, जेल में मरा हो कांग्रेसी लीडर। आम लोग तो बहुत, सब लोग थे भाई, वो तो लगे हुए थे, जो मंच मिला सामने आ गए। समझदार लोग, बुद्धिजीवी लोग उनसे अलग होते गए कि नहीं, ये भीख मांगने वाले के इन लोगों के साथ हमको नहीं, हमको आ, दे, देश के दुश्मनों को, फिरंगियों को, हमारे ऊपर शासन करने वाले, इन पाशविक अत्याचार करने वाले इन अंग्रेजों को भीख से नहीं, प्रार्थना से नहीं, हमको तो शक्ति के आधार पर इनको निकालना है देश विदेश में। ऐसे बहुत से क्रांतिकारी कांग्रेस से हट करके जिन्होंने बलिदान दिया, उनको इतिहास में स्थान नहीं मिलेगा, नहीं मिला, हम दिलाएंगे। मेरा ये प्रयास उसी की ओर बढ़ा हुआ एक कदम है। हम दिलाएंगे, निश्चित रूप से दिलाएंगे और इन पूर्वजों को स्मरण करके अपना दायित्व निभाएंगे, अपना धर्म निभाएंगे। नहीं तो हम कृतघ्न कहलाएंगे। कत्ल करना पाप है और कृतज्ञता, कृतघ्नता महापाप है। इस महापाप के भागी हम नहीं बनेंगे। उन सब मौन तपस्वियों को स्मरण करेंगे, लाएंगे, आज की जनरेशन के सामने रखेंगे और इन दुष्टों गद्दारों ने जो देश को मिसयूज किया है और उस जो श्रेय लिया है और उस समय भी और उसके बाद में भी जो देश को नुकसान पहुंचाया है, अभी तक भी उनकी स्टेटमेंट्स, उनके क्रियाकलाप पाकिस्तान और चीन को फेवर करते हुए दिखते हैं। उनकी स्टेटमेंट्स, कुछ भी बोलने का, कुछ भी कहने का, कुछ भी करने का। मोदी जी आपसे प्रार्थना है, जो भी दुष्ट हैं, गद्दार हैं, देश के खिलाफ बोलने वालों को सख्त दंड का प्रावधान कानून के द्वारा होना चाहिए। कानून है तो लागू करो, नहीं है तो सख्त कानून बनाओ और गद्दारों को पैदा होने का अवसर मत दो। इसी प्रार्थना के साथ मैं आप आज का ये संबोधन खत्म करता हुआ, मेरा अगर ये संबोधन आपको अच्छा लग रहा है, मेरा ये प्रयास आपको अच्छा लग रहा है, तो मेरे इस चैनल को आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। जय भारत, नमस्कार।